In this module we will discuss individual variations. Last module के अंदर हमने ये देखा कि ऑर्गेनिजम्स के अंदर टाइम के साथ वेरिएशंस आती हैं, उनके अंदर सीजनल वेरिएशंस होती हैं। एक ऑर्गेनिज्म डिफरेंट सीजन्स के अंदर डिफरेंट मॉर्फोलॉजी शो करता है, क्योंकि डिफरेंट सीजन्स के अंदर जो टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी या दूसरे जो एनवायरमेंटल पैरामीटर्स हैं वो वेरी करते हैं, जिसकी वजह से उनके जो करैक्टर्स हैं उनके अंदर भी वेरिएशन आती है। फॉर एग्जांपल यूरोपियन स्टारलिंग की अगर हम बात करें तो इसके अंदर सीजनल वेरिएशन को वाज़ेह तौर पर ऑब्जर्व किया जा सकता है। ये बर्ड जब फ्रेशली इनकी हैचिंग होती है अक्टूबर के अंदर, तो इनकी बॉडी के ऊपर वाइट स्पॉट्स जो है वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहे होते हैं और इनके जो विंग्स के मार्जिन है वहाँ पे भी वाइट स्पॉट्स मौजूद होते हैं। लेकिन अगर इन्हीं बर्ड्स को हम स्प्रिंग के अंदर देखें तो इनका जो कलर है वो चेंज हो जाता है, इनका ग्लॉसी ब्लैक कलर होता है और इसकी कोई जो है फैदर्स की मोल्टिंग नहीं होती। फैदर्स वही होते हैं लेकिन इनका जो प्लूमेज का जो कलर है वो चेंज हो जाता है। तो इस किस्म की जो वेरिएशन होती है ये सीजनल वेरिएशन है। ये बर्ड्स के अलावा बहुत सारे दूसरे ऑर्गेनिजम्स के अंदर भी वाज़ेह तौर पर देखी जा सकती है। बहुत सारे इंसेक्ट्स के अंदर सीजनल वेरिएशन कॉमन है। इसी तरीके से अगर हम बटरफ्लाइज के अंदर बात करें तो बटरफ्लाइज के अंदर भी सीजनल वेरिएशन बहुत ज़्यादा कॉमन है, क्योंकि बहुत सारी बटरफ्लाइज इनके अंदर सीजनल प्लास्टिसिटी मौजूद है, यानी सीजन के साथ इनके अंदर जो करैक्टर्स हैं उनके अंदर वेरिएशन आती है। और ये जो फिनोमेना है जिसके अंदर ऑर्गेनिजम्स के अंदर सीजनल प्लास्टिसिटी मौजूद होती है, इसको पोलीहिनिज्म कहते हैं। तो polyhenism is basically a seasonal plasticity in organisms and this plasticity, seasonal plasticity is very common in the butterflies. अगर हम अफ्रीकन बटरफ्लाई जो कि बाइसाइक्लस एनानाना इसको देखें तो वेट सीजन के अंदर इसके जो विंग्स हैं, इसके जो मार्जिन्स हैं, वहां पे आई स्पॉट वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है। अगर इस तस्वीर के अंदर देखें तो इस तस्वीर के अंदर आई स्पॉट वाज़ेह तौर पर जो है एक जो बटरफ्लाई है वहाँ पे नज़र आ रहे हैं। लेकिन इसी बटरफ्लाई को अगर ड्राई सीज़न के अंदर देखें तो ड्राई सीज़न के अंदर इनके अंदर जो आई स्पॉट हैं या तो बहुत रिड्यूस हो जाते हैं या फिर ये जो आई स्पॉट्स हैं ये बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। तो ये इनके अंदर सीजनल प्लास्टिसिटी है जिसको पॉलीहेनिज्म कहते हैं। तो हमने देखा कि यूरोपियन स्टारलिंग के अंदर, बटरफ्लाइज के अंदर सीजनल वेरिएशन मौजूद होती हैं। इसी किस्म की जो सीजनल वेरिएशन है बहुत सारे दूसरे ऑर्गेनिजम्स जिसके अंदर बर्ड्स शामिल हैं उसके अंदर भी कॉमन है। तो ये जो सीजनल वेरिएशन है ये बेसिकली नॉन जेनेटिक वेरिएशंस की टाइप्स हैं।